जे मातारेनी दोस्तों आज हम ले गया है नोरात्रीय स्पेसल चाना की घुगनी तो देखिए फ्रेंस हमारी गुगनी बहुत ही अच्छी लग रहे है बहुत ही सिंपल दरीकेस हमने बनाया है देखिए कैसे बनाया है यहां पर हमने चना को उबाल करके ले लिए हैं यहां रखकेस हमने एक बिरंस होड़े स्काइब लिए और बीना प्याज लाश्म के ओर जटच बने के तियार हो जाएगा बहुत ही Boris, बहुत ही कम समय में पाँच मिनट में बना सकते हैं आप लोग, ये, पाँच मिनट धूजने में लगेगा, बस बनके रेडिल हो जाएगा, बस कुछ भी नहीं करना है क्योंकि हमने उबाल करके रखा है, तो आप लोग बना सकते हैं बहुत ही असानी से, तो इसमे आप लोग देख सकते हैं, जीरा जलने लगा है, और मिर्च भी तहों पर चाना मैं दिखा रही हूँ, आप लोगों को देखें Barbara का ज्यादा मैं नहीं नहीं है और अच्छी तरीके से उबल गई है ज्यादा भी नहीं है कि तूट जाए और यहाँ पर चाना डाल के थोड़ी सी भून लेंगे यह हमारी चाना की सुखी घूगनी है फ्रेंस तो आप लोग देख सकते हैं आच्छी तरीके से भून देना है बहुत ही सिंपल तरीका है बनाना फ्रेंस और बहुत ही पांच मिनट हमें बनने वाली चाना की घूगनी है और यहाँ पे सेना नमक डाल देंगे तो कन्या पूजन के लिए वेश्ट है, बचे बहुत ही अच्छे से खाएंगे, बहुत ही टेस्टी भी लगती है, ऐसी भी परसाद का खाना बहुत अच्छा लगता है, थोड़ी सी हल्दी पौडर इसमें डाल दी, और थोड़ी सी यहाँ पे काली मिच का पौडर डाल रहे ह और बस थोड़ी सी पानी डाल के इसे मसाले को मिक्स कर देंगे, मसाले जलेगा नहीं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, तो इसी तरीके से बस करना है फ्रेंस, बस ज्यादा कुछने करना है इसे, बस भून देंगे मसाले, बस हमारा घुगनी बिलकुल रेडी हो चुक सकते हैं, या फिर घुगनी बोल सकते हैं, जो भी बोलना है, तो यह खिरपूडी हलवा पर अच्छा लगेगा, ऐसे बनता है नौरात्री पूचा में, तो इस तरीके से हमारा बिलकुल रेडी हो चुका है, जटपट, आप लोग देख सकते हैं, बस कुछ भी नहीं करना है और यहां पर मैंने निकाल दिये, आप लोगों की आज की वीडियो कैसी लगी फ्रेंस, कमेंट में जरूर बताइएगा, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आप लोग देख सकते हैं फ्रेंस, बहुत ही खीला की और बताइए कमेंट में, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जयमाताराणी, बाइबाई आप सभी करेंगे।